नमस्कार मैं डॉक्टर आशा शर्मा आज बताने वाली हों के गर्वती मेलाओं को क्या खाना चाहिए जिससे उनका बच्चा को पोशन का शिकार ना हो वो स्वयं भी को पोशन का शिकार ना हो तो आप अपने जो डाइट चार्ट है उसमें शामिल कर लें यह जो मैं बताने वाली हूं आपको आप एक ग्लास जूस आवला ओंसदों हैं, आप शुपणदर है, पालक है, आवला इन तीनों का मिक्स जूस आप घर पर ही निर्माण करें, गर पर ये बनायें और वो एक ग्लास की मात्रह मैं आपको शुबह सात वज़े से आठ वज़े के बीच में साथ में आप लौकी का रस लौकी का जूस निश्चित रूच से इसमें शामिल करें पहले ये तीनों तरह के जो चुकंदर हैं आवला है पालक है चाहें तो उसमें ही आधा चुकंदर डालके और आप वह कंप्लीर जूस आप निकाल सकती हैं और लौकी का जूस आपको अलग और आपको कम से कम एनीमिया तो नहीं होगा थेली सीमिया में भी ये जो जूस है वो काम करेगा सिकल सहल एनीमिया होगा तो भी उसमें ये जूस काम करेगा और आपको माल निट्रिशन से बचाएगा और आपके शरीर में पानी की कमी होने से भी बचाएगा तो डिहाइटर तो काहले चाहिज़ी के भी मकलते हैं। काम्प्रीट लेना ही चाहिए और इसके साथ मैं कभी-कभी अंकुरित भी आपको खाना चाहिए जिसे आपने चन 2022 आपने उंकुरित पर लेती से यहाई जीवन केुट के इसके इसे आफने भी आपने गाया घया मिल करनी गर्वकाल में तो निश्यत रूप से आपका बच्चा बिना उश्वदियों के हैल्दी और स्वस्थ ही पैता होगा कोई भी ना तो उस बच्चे को कोई परेशानी होगी ना उस बच्चे को कोई बीमारी आएगी